नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं मी मीडिया News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। झारखंड एकेडमिक काउंसिल बोर्ड की इस साल मैट्रिक और इंटर की परीक्षा आज से शुरू हो रही है। दोनों परीक्षाओं में सात लाख छियासठ हजार पाँच सौ बीस छात्रों ने फॉर्म भरा है, जिसके लिए चौबीस जिलों में उन्नीस सौ अठहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। गुयाना के प्रधानमंत्री मार्क फिलिप्स आज भारत आ रहे हैं, जहां वे भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ दिल्ली के होटल ताज में बैठक करेंगे। वहीं शाम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात करेंगे। योगी सरकार ने बजट से ग्रामीण विकास पर विशेष जोर दिया है, जहां बेघरों को आवास, शौचालय के साथ अब गांव में बारात घर, जिम और पार्क की भी मिलेगी सुविधाएं। राष्ट्रीय लोक जनता दल के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि मेरा एकमात्र मिशन नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाना है। हम बिहार की सभी चालीस सीटों पर एन डी ए प्रत्याशी को जिताएंगे, इसका संकल्प लिया है। राजधानी दिल्ली में मौसम में सुधार होने के बाद अब स्कूलों की टाइमिंग में भी बदलाव कर दिया गया है, जहां दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय के अनुसार अब स्कूल पहले के तरह समय पर खुलेंगे। यह आदेश आज से ही लागू हो रहा है। चंडीगढ़ मेयर चुनाव पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कड़ा ऐतराज जताते हुए मतगणना अधिकारी पर मुकदमा दर्ज करने की बात कही, साथ ही इसे लोकतंत्र की हत्या और भद्दा मजाक बताया, जिसके बाद विपक्ष सत्ता पक्ष पर हावी हो गई है। कांग्रेस के पूर्व विधायक एवं चुनाव कमेटी सदस्य डॉक्टर राजकुमार बेरका ने मल्लिकार्जुन खड़गे की रैली को लेकर जिला पदाधिकारियों के साथ बैठक की। वहीं सुखबीर सिंह बादल द्वारा शुरू की गई पंजाब बचाओ यात्रा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि सुखबीर बादल को पंजाब से पहले अपनी पार्टी को बचाने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि वर्तमान में शिरोमणि अकाली दल के लिए अपना अस्तित्व बचाना ही मुश्किल हो रहा है। चंडीगढ़ में पांच साल से ज्यादा नौकरी नहीं कर सकेंगे हरियाणा पंजाब के कर्मचारी, चंडीगढ़ प्रशासन ने भेजा प्रस्ताव। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से ई डी के अधिकारियों के खिलाफ S C S T act के तहत दर्ज प्राथमिकी निरस्त करने के लिए झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। याचिका में प्राथमिकी को नियमों के खिलाफ बताया गया है और कहा गया है कि इस तरह की प्राथमिकी जांच एजेंसियों के खिलाफ दर्ज नहीं की जा सकती। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक इस News को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गोवा में भारत ऊर्जा सप्ताह दो हज़ार चौबीस का उद्घाटन करेंगे और तेरह सौ पचास करोड़ से अधिक के विभिन्न परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे। इसके अलावा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के अस्थायी परिसर को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। साथ ही पीएम मोदी विकसित भारत विकसित गोवा दो हज़ार सैंतालीस कार्यक्रम को भी संबोधित करेंगे।
ताजमहल में आज से शुरू हो रहे उर्स पर रोक लगाने की मांग को लेकर अखिल भारतीय हिंदू महासभा ने कल ए एस आई को ज्ञापन सौंपा था। साथ ही कहा कि इस मामले में कोर्ट में याचिका लगी हुई है, नोटिस जारी किया गया है, साथ ही जनपद में धारा एक सौ चौवालीस लागू की गई है। ऐसे में उर्स पर रोक लगाई जानी चाहिए। उत्तराखंड कैबिनेट ने दी समान नागरिक संहिता विधेयक को मंजूरी, आज विधानसभा में धामी सरकार करेगी पेश। आर बी आई की एम पी सी बैठक आज से शुरू हो रही है। इसमें महंगाई पर मंथन होगा और रेपो रेट को लेकर भी बड़ा फैसला लिया जा सकता है। राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश एम एम श्रीवास्तव आज लेंगे शपथ। राजभवन में शाम चार बजे राज्यपाल कलराज मिश्र पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल संसद में बोलते हुए कांग्रेस पर जमकर हमला किया, जहां पीएम मोदी राष्ट्रपति के अभिभाषण पर लाए गए धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि कांग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा अवसर मिला और उसके लिए दस साल कम नहीं होते हैं, लेकिन दस साल में उस दायित्व को निभाने में भी वे पूरी तरह से विफल रहे। पीएम मोदी ने आगे कहा, जब कांग्रेस खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होनहार लोग हैं, उन्हें भी कांग्रेस ने उभरने नहीं दिया। एक ही प्रोडक्ट बार बार लॉन्च करने के चक्कर में कांग्रेस की दुकान पर ताला लगाने की नौबत आ गई है। ओ बी सी श्रेणी के तहत मराठों के लिए आरक्षण की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे कार्यकर्ता मनोज जांगड़े ने सोमवार को एक बार फिर से धमकी दी है। उन्होंने कहा है कि अगर सरकार पिछले महीने जारी मसौदा अधिसूचना में उल्लेखित रक्त संबंधियों शब्द के दायरे को समझाने में विफल रही तो दस फरवरी को भूख हड़ताल शुरू की जाएगी। गुजरात ए टी एस की जांच में खुली मौलाना सलमान अजहरी की कुंडली। अजहरी के खिलाफ पहले से ही दर्ज हैं पांच केस। बता दें कि जूनागढ़ हेट स्पीच मामले में पुलिस अभी तक मौलाना को मिलाकर कुल चार लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा मथुरा के गोवर्धन पहुंचे, जहां उन्होंने राजस्थान की सीमा पर स्थित पुंछरी के लोढ़ा के दर्शन भी किए। वहीं मुख्यमंत्री के मथुरा पहुंचने पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका माला पहनाकर स्वागत किया। महुआ के पनवारी गोलीकांड की गुत्थी अभी सुलझी भी नहीं थी कि श्रीनगर थाना क्षेत्र के सिजवाहा गांव में सरकारी शराब की दुकान पर शराब पीने के दौरान गोलीकांड की घटना सामने आ गई है, जिससे गांव में सन्नाटा पसर गया है। खबर के अनुसार अवैध तमंचे से हुई फायरिंग में घायल युवक को पुलिस और परिजनों ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं गंभीर हालत को देखते हुए डॉक्टरों ने झांसी मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया। उधर पुलिस आरोपी देवकरण की तलाश में जुट गई है। छत्तीसगढ़ महतारी वंदन योजना के लिए फॉर्म भरना शुरू हो गया है, जहां सुविधा केंद्रों पर लग रही है महिलाओं की भीड़। बीस फरवरी तक भर सकते हैं आवेदन।
मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से ही लोकसभा चुनाव लड़ेंगे मध्य प्रदेश के पूर्व सी एम कमलनाथ के पुत्र नाकुलनाथ, जनसभा में खुद ही किया ऐलान। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में एक टूरिस्ट कार के नदी में गिरने से ड्राइवर की मौत हो गई। वहीं कार में बैठे दो पर्यटकों में से एक घायल होकर सड़क पर गिर गया, जबकि दूसरा नदी में बह गया। नदी में गायब हुए तमिलनाडु के पर्यटक को पुलिस की टीम ढूंढ रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने सोमवार को केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के लिए वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए एक पॉइंट अठारह करोड़ रुपए का अंतरिम बजट पेश किया, जहां अंतरिम बजट में बीस हजार सात सौ साठ करोड़ रुपए के राजकोषीय घाटे और सकल राज्य घरेलू उत्पाद में सात पॉइंट पाँच प्रतिशत की वृद्धि परिकल्पना की गई है। पश्चिम बंगाल की C M Mamata Banerjee one nation one election के लिए दिल्ली में आयोजित बैठक में हिस्सा नहीं लेगी। उनके जगह तृणमूल के दो सांसद बैठक में भाग लेंगे। दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने News को लाइक किया है और कमेंट किया है, लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी हैं जिन्होंने News को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज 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 वे भी News को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर भी कर दें। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।